हलो गाइज हम कर रहे थे अपनी त्यारी आर्ट एंड क्राफ्ट टीचर्स जो 816 निकालिया है हर्याना गौर्मेंट में उसके रिगार्डिंग हम मैट्स की त्यारी करने वाले हैं उसमें एक मैट का पोशन जियोमेट्री से रिलेटिड आने वाला है तो जियोमेट्रीक्स से इसके रिलेटिड हम बेसिक्स टॉपिक करने वाले हैं लास्टू वीडियो हम अप्लोड कर चुके हैं अगर आपने नहीं देखी तो आप चेक कर सकते हैं दिस्क्रिप्षिन वाक्स में उसका लिंक आपको मिल जाएगा तीसरी वीडियो हम बेसिक्स करने वाले हैं आज पॉलीगन का मतलब क्या होता है जू स्ट्रेट लाइन से कलोजज कर्व कैसी भे हो सकती है आपको बंध अक्रीती और छीधी बुझाओं से, बिल्कुल एकदम सीधी बुझाएं होनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि मैं आपको यही बूल दूँ कि यह यह भी तो सीधी है अगर मैं बात करूँ इसकी तो यहां पर र्याय चाहिए यह पॉलिगन बोलते हैं हम उसे, देखे अब कैसे कैसे होती है, पॉलिगन में आपकी पहली टाइप आती है, तीन बुजाओं से बनने वले, जब कोई दो बुजाओं होंगी, जैसे मर्जी जूर जाएं, वो बंद तो नहीं हो सकती, तो सबसे पहले जो आपकी बंदा कृती है, वो होती है, तीन बुजाओं से बनी बंदा कृती, तो सबसे छोटा पॉलिगन जो होता है, वो होता है ट्रेंगल, या फिर त्री बुज, चार बुजाओं से बनी बंदा कृती को क्या बोलते हैं हम, क्वाड्री लेटर, क्या बोलते हैं, क्वाड्री लेटर या फिर चत्र अब quadrilater में आगे types आ जाती हैं, पहली आ जाती है square की, square यानि कि क्या बोलते हैं हम उसे हिंदी में, वर्ग, वर्ग की क्या होती है, चारो बुजाएं समान होती है, क्या होता है वर्ग में, चारो बुजाएं बराबर होती है, और हर angle मैं यहाँ पे दुबारा बना रहे हैं, थोड़ा बड़ा बन गया यह, देखे, इसकी चारो बुजाएं समान होती है, यहाँ पे मैंने एक का निशान, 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 इसका मतलब क्या है, कि यह चारो बराबर हैं, तो यह, और इसमें, चारो, चार corner पे 4 cone बनने हैं और मैंने आपको पिछली एक वीडियो में बताया है कि ये sign किसका होता है कि sum cone मैंने आपको पिछली वीडियो में एक right angle triangle बता इता है उसको हम बोलते हैं sum cone 3 mani grape तो sum cone उता है आपका 90 degree का cone वर्ग में 4 cone क्या होते हैं 90 degree के होते हैं और quadrilater से अगर आपसे कूछा जाए कि चत्र बुझ के 4 कोनों का योग कितना होता है जैसे 3 बुझ के 3 कोनों का योग मैंने आपको बताया था 180 degree 4 कोनों का योग होता है 360 degree 360 degree आप यहां से भी याद कर सकते हैं ये 90 का ये भी 90 का 90 तो इन 4 को हम जमा करते हैं जब प्लस करते हैं तो आपके पास अंसर आता है 360 degree तो कोई भी quadrilater है मैं या वर्ग की स्पेशली बात नहीं करती कोई भी quadrilater है 4 कोन है जिसके 4 साइड है तो उसके 4 कोनों का योग 360 degree ही होता है quadrilater की मैं आपको टाइप बता रही थी पहली टाइप मैंने आपको बताई वर्ग देखें दूसरी टाइप दूसरी टाइप होती है rectangle या फिर हम इसे हिंदी में बोलते हैं आयत आयत में क्या होती है दो आमने सामने की बुजाएं बराबर होती है ये इसके बराबर इसके सामने कौन सी बुजाएं होगी इसके बराबर आप यहां से भी निशान लगा सकते हैं देखें मैंने इसके उपर एक लाइन डाली है इसके उपर भी एक इसका मतलब क्या है ये दोनो बराबर है और इसके उपर दो लाइने इसके उपर भी दो लाईने, ये दोनों बराबर हैं, तो ये कौन सी बुजा होगी, आपकी कैसी हो गई है, इसको बोलते हैं हम आयत, या फिर इंग्लिश में बोलने हैं, तो हम rectangle, इसके भी चारों कौन 90 डिगरी के होते हैं, देखिए, अगर आपसे समानता पूछे, वर्ग और आयत में क्या समानता होती है, कि इसके भी चारों कौन 90 डिगरी के होते हैं, और अगर आपसे differences पूछे, तो differences क्या होते हैं, इसकी 4 भुझाएं बराबर होती है, 4 भुझाएं क्या होती है, समान होती है, और इसमें क्या होती है, आमने सामने की भुझा बराबर होती है, आमने सामने की भुझा समान होती है, ये कौडिलेटर की 2 टाइप हैं, 2 टाइप और हैं, देखें मैं साथ ही बता रही हूँ आपक कौड्रिलेटर की टू टाइप्स और है तीसरी टाइप जो आती है वो होती है समानतर चत्रवुज समानतर चत्रवुज और एक चोथी है सम चत्रवुज सम चत्रवुज देखिए जो सम चत्रवुज है पहले मैं आपको वो बता दू सम चत्र बुज किसके जैसा होता है आपके स्केर के जैसे सम चत्र बुज मतलब सम समान चत्र बुज मतलब चारो बुजाएं जिसकी चारो बुजाएं क्या हो समान हो अब आप कहेंगे चारो बुजाएं तो वर्ग की भी समान थी तो इसको अलग का नाम क्यों दिया गया, इसको वर्ग ही क्यों नहीं कहा गया, इसकी चारों भुजाएं तो समान है, पर इसका कोई भी एंगल, दिखे कोई भी लाइन सीधी नहीं है, तो कोई भी एंगल इसका 90 डिगरी का नहीं होता, तो यही इसमें और समानता है सम पूज़ोर वर्ग के इंदर आपको चारों कौन क्या मिलेंगे 90 डिग्री की सारे सीधे मिलेंगे एकदम से, और सम्चत्रबुज क्या होता है, तोड़ा टेडा होता है, सम चत्रबुज में बुजाएं तो सारी बराबर होती हैं बट कोई भी कौन इसका 90 डिगरी का नहीं होता अब बात करते हैं समानतर चत्रबुज की समानतर चत्रबुज की समानता हम करेंगे आयत के साथ दिखिए इसकी भी क्या होती है आमने सामने की बुजाएं बराबर होती है आमने सामने की बुजाएं बराबर होती है पर ये आयत नहीं होती क्योंकि इसके सारे कौन 90 डिगरी के होते हैं और इसका कोई भी कौन 90 डिगरी का नहीं होता तो ये आपका क्या बनता है, समानतर चत्रबुज, मैं रपीट कर रहे हूं, आप लिख लीजिए, वर्ग, चारो बुजाएं बराबर, चारो कौन नब्बे डिगरी, आयत, आमने सामने की बुजा बराबर, चारो कौन नब्बे डिगरी, सम चत्रबुज, चारो बुजाएं पर कोई भी कौन 90 डिग्री का नहीं होता. समांतर चत्र बुझ आमने सामने की भुजाएं बराबर पर कोई भी कौन 90 डिग्री का नहीं होता. Clear? तो ये टाइप हैं आपके किसकी? Quadrilator की. जेखित हम पोलिगन से शुरू होए थे, पोलिगन की पहली टाइप आती है, तीन भुजा वाली, इसको बोलते हैं, त्री भुज, चार भुजा वाली, Quadrilator, ये सारे मैंने आपके Quadrilator के टाइप कराए हैं, पांच भुजाओं से बनी बंदा कृति को हम बोलते हैं, Pentagon, पंच भुज. देखिए, पांच भुजाओं से बनी बंदा कृति को, पांच भुजाओं हो सकती हैं ये, दो, तीन, एक, दो, तीन, चार, और ये पांच हुए, ठीक है, एक नंबर की, दो की, ये तीसरी, ये चोत्ती, और ये पांच हुए, तो 5 बुजाओं से बनी बन्दा कृति को क्या बोलते हैं, हम हिंदी में, इंग्लिश में बोलते हैं, पैंटागन, और हिंदी में बोलते हैं, पंच बुज, छे बुजाओं से बनी बन्दा कृति को, अगर इसकी 6 बुजाओं देखे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, अगर 6 बुजाओं हैं, इसको English में बोलेंगे Hexagon, Hexagon, ठीक है, छट गन भी बोलते हैं इसको, या छट छट बुझ, इसको क्या बोलते हैं, छट बुझ, छे बुझाओं से बनी बंदकरीती को, साथ बुझा वाली, सत बुझ होती है आपकी, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, जैसे मर्जी, ऐसे कर लीजी आप, ठोड़ा टेड़ा, ये exact नहीं बनती है, ऐसी, जैसे जाके इधर आ गई, ठीक है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, और ये 7, ठीक है, तो ये 7 बुझाओं होगी, और 7 बुझाओं को क्या बोलते हैं हम, सत्थ बुझ, और 8 बुझाओं वाली को बोलते हैं हम, अश्ट बुझ, और इंग्लिश में बोलते हैं, ओक्टागन, 9 बुझाओं वाली को, आप इंग्लिश में याद रखिए, नैनोगन, नैनोगन क्या होती हैं, 9 बुझाओं से बनी बंदा क्रीती, जिसकी 9 बुझाओं हो, और सबसे बड़ी होती है, 10 बुझ बोलते हैं हम इसे, वैसे हिंदी में इसका नेम नहीं आता, बस ऐसे बोलते हैं आपको, 10 बुजाओं से बनी बन्दा क्रीती को क्या बोलते हैं 10 बुजाओं से बनी बन्दा क्रीती 10 बुज ठीक है तो यह आपको पता और याद रखने हैं आपने 3 बुजाओं से 3 बुज 4 बुजाओं से कॉडिलेटर 5 बजा से बनी हुई 5 बुज या फिर pentagon, 6 से hexagon, 7 भुझ से hepta, इंग्लिश में बोलते हैं hepta, या फिर 7 भुझ, octagon होती है, 8 भुझा से, 9 भुझाओं से बनी बंदा कृती नैनो गन, और 10 भुझाओं से decagon, ठीक है, तो यह मैंने आपको polygons के type कराई है, नेक्स्ट अप्डेट के लिए बने रही है हमारे चैनल के साथ, थेंक्यू, हाव नाइस दे,